लिख कर ले लो वह नहीं आएगा लिख कर ले लो तुम fail हो जाओगे तो friends आज का advanced English structure का ये 8th lesson है और इस structure में जो हम phrase use कर रहे हैं वह है लिख कर ले लो जिसको हम English में बोलते हैं mark my words mark my words तो mark my words के बाद हम अपना usual sentence use कर सकते हैं तो आएए इस structure को हम English में कैसे use कर सकते हैं कुछ sentences की help से सीखते हैं so our first sentence is लिख कर ले लो वह नहीं आएगा mark my words he will not come our second sentence is लिख कर ले लो तुम्हारी कोई मदद नहीं करेगा mark my words no one will help you our third sentence is लिख कर ले लो यह रिष्टा ज्यादा लंबा नहीं चलेगा mark my words this relationship will not last long लिख कर ले लो की जगा हम और भी चीज़े यूज़ करते हैं जैसे की देख ले न या कह देता हूं या फिर मेरी बात को गांट बांद लो तो इन सभी के लिए हम mark my words का यूज़ कर सकते हैं let's move on to our fourth sentence देख ले न वह ये match हार जाएगा mark my words he will lose this match let's move on to fifth sentence देख ले न तुम बहुत पच्चताओगे mark my words you will repent a lot so let's move on to the last sentence for the day मेरी बात की गांट बांद लो वह तुम्हे हमेशा धोका देगा mark my words he will always cheat you तो friends ये था हमारा advanced English structure का eighth lesson जो था लिख कर ले लो या फिर मैं कह देता हूं या फिर देख लेना और या फिर मेरी बात की गांट बांद लो तो इन सभी के लिए हमने जो इंग्लिश में फ्रेज यूज किया वो था mark my words तो आपको समझ आ गया होगा सो स्टे कनेक्टेड विद आस तो लेर्न मोर न्यू स्ट्रॉक्ट्टर्स कीप लेर्निंग बाइ-बाइ